नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आदित्य कुमर और एस्ट्रो साइंस चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम करक राशी के पुरुष किस तरह के रहते हैं? कैसी उनकी विचारधारा रहती है? उनका personality, उनका स्वभाव, जीवन को देखने का उनका नजरिया किस तरह का रहता है? उनका आर्थिक इस्तर, उनका relationship और साथ ही उनका स्वास्त पूरे जीवन में कैसा रहता है? इन सारी विश्यों पर आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तो कालपुरुष की पत्रिगा में करक राशी चतुर्थ इस्तान में आते हैं इस राशी के स्वामी चंद्रदेव हैं, स्त्री राशी है, जलतत्वर राशी है और साथ ही दोस्तो चरर राशी है दोस्तो करक राशी के जो पुरुष होते हैं वो पूर्णत भावनाशील होते हैं अमूमन हम देखते हैं कि जो पुरुष वर्ग है उनमें भावनाएं कम रहती है लेकिन जो करक राशी के जो वेक्ति हैं उनमें भावनाएं बहुत ज़्यादा होती है इस राशी के वेक्तियों की अगर हम पहनावे की बात करें, रहन सहन की बात करें, वो बहुत ही नॉर्मल रहते हैं ये अपने पहनावे के मामले में भी ज्यादा चूजी नहीं होते हैं या फिर कोई trending fashion ही इन्हें अपनाना है, ऐसा नहीं होता है इन्हें जो भी ठीक लगे, नॉर्मल लगे, अपने मर्यादा के अंदर लगे, ये वही ट्राइ करते हैं अपने जीवन में खास करके family related या फिर relationship के मामलों में ज्यादा बोल सकते हैं और बोलना पसंद भी करते हैं ये अपने जीवन में बाते करना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं ये किसी दूसरे विशे पर बात नहीं करेंगे, जैसे career related या फिर पैसो को लेकर ये ज्यादा तर अपने relationship के मामलों को लेकर बात करना पसंद करते हैं इनका बातचीत ज्यादा तर emotional level पर रहता है करक्राशी के वेक्तियों में ज्यादा तर रूची, relationship के मामलों में ही होती है इनमें सबसे महतुपून बात, जो घर परिवार के लोग हैं, उनसे ये बहुत ज्यादा attach रहते हैं ये ज्यादा तर अपने घर वालों के बारे में सोचते हैं जो इनके friends होते हैं, मित्रगण हैं, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो उनसे ज्यादा ये अपने घर वालों का care करते हैं इनके जीवन में जो सारी खुशिया होती है, जो सारा आनन्द होता है वो घर परिवार के लोगों के साथ ही जुडावा रहता है करक राशी के वेक्ति अपने जीवन में, career में भी आगे जाते हैं, पैसे भी अच्छा कमाते हैं लेकिन जो भी इनका responsibility होता है, ये पूर्णता अपने family के और ही रहते हैं ये अगर कुछ खर्च भी करना हो, तो अपने लिए नहीं करेंगे, अपने परिवार जनों के लिए खुले मन से करते हैं जो भी इनके जीवन में income होता है, पैसे कमाते हैं, जादा तर ये अपने घरवालों के उपर खर्च करना पसंद करते हैं इस राशी के पुरुष में एक ही विचारधारा रहती है, कि अगर हमारे घरवाले खुश रहें, तो ही हम आनंद का अनुभाव करेंगे दोस्तो करकराशी के पुरुष में सबसे ज़्यादा महतपूर्ण बात कि इनकी जो माताजी रहती है, उनके लिए इनका attachment बहुत ही ज़्यादा रहता है ये अपनी माताजी के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ज़्यादा तर पुरुष नुकलियर फैमिली बना लेते हैं, लेकिन जो करकराशी के जो पुरुष होते हैं, वो जॉइन फैमिली में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं ये अपने जीवन में अपने माताजी को अपने से दूर कभी भी नहीं रखेंगे और साथ ही इनकी जो माताजी रहती है उनका भी इनके प्रत्री एट्रेक्शन बहुत ज़्यादा रहता है कहने का तात्परी यही है कि मा और बेटे में इस तरह का attachment रहता है बस इनको देखने से पता चल जाता है कि कोई problem है या सामने वाला व्यक्ति दुख में है इनको अपने माताजी के लिए शब्दों का भी उच्चारन का जरुवत नहीं पड़ता है यह खुद ही बिन बोले समझ लेते हैं करक्राशी के पुरुष के अगर हम केरियर की बात करें तो यह घर में तो बहुत अच्छे होते ही है साथ ही अपने केरियर में भी नॉर्मल रहते हैं ये अपने जीवन में बुद्धिमान रहते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा अपने बुद्धी का इस्तमाल ये अपने जीवन में नहीं करते हैं हाला कि करक्राशी के जो पुरुष होते हैं ये मेहनत बहुत ज़्यादा अपने जीवन में कर सकते हैं करक्राशी के वेक्ति practical भी होते हैं इनको पता रहता है कि पैसे किस तरह से खर्च करना है कहां खर्च करना है कब खर्च करना है और इनके ज़्यादातर खर्चे अपने family related ही रहते हैं बाहर के व्यर्थ के खर्चे ये बिल्कुल भी नहीं करते हैं ये अपने जीवन में कोई भी चीजों को खरीदने से पहले उसके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं कि ये हमें long run effect में काम आएगी की नहीं, इसका उपयोग हम किस तरह से करते हैं, ऐसी विचारधारा ये अपने जीवन में रखते हैं, करक्राशी के वेक्तियों में तक financial status रहता है, वो काफी अच्छा देखा जाता है, तो दोस्तों उम्र के दूसरे पड़ाओ में करक्राशी के जो वेक्ति होते हैं, वो बहुत अच्छी तरह सेटल हो जाते हैं, करक्राशी के पूरुष बहुती शांत और सौम्य होते हैं, ये अपने जीवन में hard work भी करेंग और साथ ही अपने परिवार जनों का भी ध्यान रखते हैं, अगर ये वेवाहित हैं, तो अपने वेवाहिक जोरिदार के परिवार के भी responsibility ये ले ले लेते हैं, और बहुत ही अच्छी तरह निभा कर ये अपने जीवन में चलते हैं, इस राशी के वेक्ति खुद को दुख में डाल देंगे, लेकिन अपने परिवार जनों को दुख में कभी नहीं आने देंगे, ये अपने जीवन में कभी भी अपने परिवार को problem में आने नहीं देते हैं, तो एक तरह से देखा जाए, इनकी जो पतनी रहती है, वो बहुत ही लखी साबित होती है, करक्राशी के वेक्तियों में जो समाज को देखने का जो डिस्टिकोन होता है वो दूसरे राशियों से अलग होता है ये ज़्यादा तर अपने फैमिली के बारे में ही सोचते रहते हैं जिसके वैसे जो बाहर के जो लोग होते हैं जैसे कि हमारे मित्रगन उनके बारे में ये ज़्यादा न मेतोपुन है दोस्तों अगर आप करक्राशी के व्यक्ति के साथ आप कोई भी रिलेशन में हो तो भूल कर भी इनके परिवार जुनों का अपमान कभी ना करे आपका रिलेशनशिप एकदम से खतम हो सकता है और खास करके दोस्तों इनके माताजी के लिए कोई भी कभी नहीं करना करक्राशी के पुरुष अपने काम को लेकर selective नहीं होते हैं इनका बस यही मानना रहता है कि हम कोई भी काम कर सकते हैं बस हमें अपने जीवन में पैसे कमाने हैं और अपने घर परिवार को समालना है इनका physical strength भी बहुत अच्छा होता है तो physical level पर भी यह बहुत अच्छा मेहनत अपने जीवन में कर सकते हैं करक्राशी के पुरुष hard working होते हैं, visionary होते हैं यह अपने जीवन में थोड़े बहुत निदर भी रहते हैं और काम करने के लिए हमेशा ततपरवर रहते हैं और साथ ही दोस्तों यह business भी बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं इसी कारण यह अपने जीवन में अच्छा धन अर्जित कर लेते हैं इस राशी के वेक्ति खर्च करने में पिछे रहते हैं, saving करने में आगे रहते हैं तो जीवन में पैसो के related इन्हें कोई भी problem नहीं आते हैं करक्राशी के वेक्तियों में स्वास्त के related ज़्यादा problem नहीं आते हैं लेकिन इन्हें पेट संबंदी परेशानी रहती है अपने जीवन में पेट संबंदी बिमारियों के उपर ध्यान देना करक्राशी के पुरुषों के लिए आवशक है और साथ ही दोस्तो करक्राशी के वेक्ति अगर घर में इनके कोई तनाव परेशानी हो जाए तो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं जिसकी आवशकता भी नहीं रहती है तो इसी कारण इनके जीवन में इनको हिदे रोग भी रहता है तो इसके उपर भी ध्यान अवश्य दीजेगा ज्यादा स्ट्रेस या टेंचन अपने जीवन में घर परिवार को लेकर ना ले तो दोस्तो करक्राशी के पुरुष अपने घर परिवार से जुड़े होते हैं अपने कार्यस्थल पर अपने कामों को मेहनद से करते हैं और एक अच्छा सुगम जीवन ये वेतीत करते हैं तो दोस्तो ये था करक्राशी के पुरुष अपने जीवन में किस तरह के रहते हैं कैसी उनके पर्सनेलिटी रहती है अगर आपको ये दीवी जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही कमेंट बॉक्स में जै श्री राम अवश्य लिखें तन्यवाद दोस्तो